bollywood में कुछ किस्से ऐसे होते हैं जो सालों बाद भी सुने जाते हैं और हर बार सुनने में उतने ही मज़ेदार लगते हैं। ऐसा ही एक दिलचस्प किस्सा है उन्नीस सौ सत्तानवे की सुपरहिट फिल्म विरासत की शूटिंग का, जिसमें tabbu और अनिल कपूर ने मुख्य भूमिकाएँ निभाई थीं। इस फिल्म में अमरीश पुरी और पूजा बत्रा जैसे मंझे हुए कलाकार भी शामिल थे। लेकिन आज हम आपको एक ऐसा वाकया बताएँगे जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएँगे और हँसी रोक नहीं पाएँगे। tabbu, जो उस वक्त अपने करियर की ऊंचाइयों पर थीं, ने खुद एक इंटरव्यू में इस मजेदार किस्से का खुलासा किया था। उन्होंने बताया कि फिल्म विरासत के दौरान निर्देशक प्रियदर्शन उनसे खासा परेशान हो गए थे। हुआ यूँ कि फिल्म में tabbu को एक ग्रामीण महिला के किरदार में दिखाया जाना था। प्रियदर्शन चाहते थे कि tabbu का लुक पूरी तरह से गांव की महिला जैसा दिखे, जिसमें उनके बाल खासतौर से ऑयली होने चाहिए थे। tabbu ने बताया, हेयर स्टाइलिस्ट ने मुझे थोड़ा और जेल लगाने को कहा ताकि बाल ऑयली दिखें। मैंने वैसे ही किया और जब सेट पर गई तो प्रियदर्शन ने मुझसे कहा, मैंने तुम्हें बालों में और ज़्यादा तेल लगाने के लिए कहा था। मैंने कहा, हाँ, देखिए मेरे बाल शाइन कर रहे हैं। अब यहाँ आता है कहानी का सबसे मज़ेदार हिस्सा। प्रियदर्शन ने कुछ नहीं कहा, बस थोड़ी देर तक चुप रहे। और फिर अचानक वो मेरे पीछे आए और नारियल के तेल की पूरी बोतल मेरे सिर पर उंडेल दी। हाँ, आपने सही सुना। उन्होंने बिना किसी चेतावनी के मेरे सिर पर पूरी तेल की बोतल खाली कर दी और बोले, अब इसे कहते हैं बालों में तेल लगाना। tabbu बताती हैं कि इसके बाद उनके लिए शूटिंग के लिए तैयार होना और भी आसान हो गया। अब उन्हें किसी हेयर स्टाइल की चिंता ही नहीं थी, क्योंकि सिर पर इतनी तेल थी कि कोई भी स्टाइल वैसे ही बन जाता। ये किस्सा इस बात का सबूत है कि प्रियदर्शन अपने काम में कितने परफेक्शनिस्ट थे और tabbu जैसी अभिनेत्री के साथ काम करने का ये अनुभव कितना अनोखा रहा होगा। ये वाकया न केवल फिल्मी दुनिया की असलियत दिखाता है, बल्कि ये भी बताता है कि कभी-कभी छोटे-छोटे लम्हे ही सबसे यादगार बन जाते हैं।